नमस्कार, मैं हूं विश्वजीत, आप सभी लोगों को मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। आप लोगों ने अगर स्टार वार्स मूवी देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि इस मूवी के कैरेक्टर ल्यूक स्काईवॉकर्स जिस प्लानेट पे रहते हैं उसका नाम था टैटूइन। जनरली हम लोगों को पता होता है कि प्लानेट एक स्टार को orbit करता है, लेकिन इस मूवी में दिखाया गया है कि ये टैटूइन प्लानेट दो स्टार को orbit कर रहे हैं। तो आपको क्या लगता है, क्या ऐसा रियल में होता है? अगर है तो क्या ये प्लानेट रहने लायक है? क्या इस प्लानेट में भी हम लोगों की तरह जीवन है? इन सारे सवालों को इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी इस विचित्र सी Universe में भी ऐसे बहुत सारे stars के जोड़े हैं। इस stars के जोड़े को binary star system कहा जाता है। कुछ साइंटिस्ट के मुताबिक binary star system में भी हम लोगों की प्लानेट जिस तरह सन के चक्कर लगाते हैं, उसी तरह इन सिस्टम में भी ऐसा प्लानेट होना चाहिए जो इन stars को चक्कर लगाता हो। कुछ साइंटिस्ट का सोच है कि अगर planets इन binary star system के चक्कर लगा रहे हैं तो ये लाइफ को भी सपोर्ट कर सकते हैं। इनकी ये सोच के पीछे कारण है क्योंकि हमारे Universe में ऐसा बहुत सारे binary star system मौजूद है जिसके चारों ओर प्लानेट चक्कर लगा रहे हैं, इसलिए इनमें से कुछ ऐसा प्लानेट हो सकते हैं जो कि लाइफ को सपोर्ट कर सकता है। रिसेंटली जब कंप्यूटर में इस तरह binary star system का सिमुलेशन किया गया तो देखा गया कि ऐसा प्लानेट मौजूद हो सकते हैं जो कि लाइफ को सपोर्ट करता हो, लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशन होना ज़रूरी है, जैसे कि इन planets के पास एक स्टेबल orbit हो और ये planets ना ही ज़्यादा गर्मी हो और ना ही ज़्यादा ठंडी। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग research है जो कि प्रेजेंट में Universe को लेकर हमारी जो समझ है उसे और भी ज़्यादा एक्सपेंड कर सकते हैं। रिसर्चर्स बहुत सालों से ये पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो प्लानेट हमारी अर्थ की तरह अपने स्टार के चक्कर लगा रहे हैं, क्या ये लाइफ को सपोर्ट करते हैं या नहीं। तो उन्हें एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग फाइंडिंग मिला। उन्होंने अपने इस स्टडी में देखा कि binary star system के कुछ ऐसा भी कॉन्फ़िगरेशन है जो कि इसके चारों ओर चक्कर लगाते हुए planets को स्टेबल orbit में रख सकते हैं, वो भी लंबे समय तक, करीब एक बिलियन साल तक, और इतने समय उस प्लानेट में लाइफ को पनपने के लिए काफ़ी है। लेकिन ये कंडीशन के साथ साथ उस प्लानेट के जो टेम्परेचर का रेंज है वो भी लाइफ को पनपने के लिए सूटेबल होना चाहिए, यानी ना ही ज़्यादा गर्मी हो और ना ही ज़्यादा ठंडी। रिसर्चर ने जब binary star system के साथ एक अर्थ लाइक प्लानेट के सिमुलेशन बनाया तो उन्होंने देखा कि 15% अर्थ लाइक प्लानेट जो binary star system के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ये planets अपनी star system के हैबिटेबल जोन में रहने में समर्थ होते हैं। इसका मतलब है कि ये planets में लाइफ एग्जिस्ट कर सकते हैं। करीब 4000 सिमुलेशन को बनाया गया जहाँ पे हर एक binary star system के साथ एक अर्थ लाइक प्लैनेट जो binary star system के चारों ओर चक्कर लगाता हो। इन सिमुलेशन पे बहुत सारी चीज़ों को बारीकी से एग्जामिन किया गया, जहाँ पे देखा गया कि binary star system एक दूसरे के कितने करीब और कितने दूर मौजूद है और इनके ऑर्बिटल पथ सर्कुलर है या इलिप्टिकल। साथ ही में ये भी देखा गया कि ये एक दूसरे से कितने बड़े या छोटे हैं। इन फैक्टर्स को एग्जामिन करके साइंटिस्ट ये पता लगाने की कोशिश कर रहे थे कि स्टार और प्लैनेट की बिहेवियर कैसे चेंज होते हैं। जैसे एक एग्जांपल से समझते हैं, अगर दो स्टार एक दूसरे के बहुत ही ज़्यादा करीब हो तो ये एक दूसरे को ग्रेविटेशनल फोर्स से अपनी ओर खींच सकती है, जो कि इनको सिस्टम से बाहर फेंक सकता है। इसके बाद साइंटिस्ट ने binary star system के जो अर्थ लाइक प्लैनेट है, क्या ये प्लैनेट binary star system के ऑर्बिटल पथ में इतने समय तक स्टेबल हो सकते हैं जितने समय में लाइफ पनप सके? तो इसके लिए साइंटिस्ट ने कंप्यूटर सिमुलेशन के जरिए इसे समझने की कोशिश की, जहां पे उन्होंने इन प्लैनेट के स्पीड को ट्रैक किया एक स्टिमुलेटेड वन बिलियन टाइम के साथ, जो कि लाइफ को पनपने के लिए काफ़ी समय है। Binary star system में जो प्लैनेट है वो प्लैनेट और स्टार के बीच में जो इंटरेक्शन होता है, इसके चलते कभी-कभी प्लैनेट सिस्टम से बाहर छिटक जाते हैं। यही वजह है कि ये प्लैनेट में लाइफ इमर्ज नहीं हो पाते। रिसर्चर ने पाया कि binary star system में जो प्लैनेट लार्जर ऑर्बिट में इसके चक्कर लगाते हैं, इनमें हर आठ प्लैनेट में सिर्फ एक प्लैनेट ऐसा होता है जो ऑर्बिट से बाहर छिटक जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि बाकी जो प्लैनेट है ये स्टेबल रहते हैं और स्टार के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, वो भी पूरे एक बिलियन साल तक या इससे भी ज़्यादा, जो कि लाइफ को पनपने के लिए काफ़ी है। इन स्टेबल planets में हर दस में एक प्लैनेट ऐसा होता है जो कि अपनी star system के हैबिटेबल जोन में मौजूद होते हैं। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है क्योंकि हैबिटेबल जोन किसी स्टार के वो एरिया होते हैं जहाँ पे पानी लिक्विड अवस्था में और लाइफ आसानी से पनप सकते हैं। रिसर्चर्स ने जो 4000 अर्थ लाइक प्लैनेट को कंप्यूटर में सिमुलेशन किया, इसमें से 500 planets ऐसा पाया गया जो कि अपने ऑर्बिट में स्टेबल रहते हैं और ये स्टेबिलिटी के कारण ये प्लैनेट 80% प्रतिशत ऑफ द टाइम उस स्टार के हैबिटेबल जोन में रह पाते हैं। और आपको पता है कि हैबिटेबल जोन में पानी लिक्विड अवस्था में रहते हैं और जो कि लाइफ को पनपने के लिए इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। आप लोगों को शायद 80 प्रतिशत ऑफ द टाइम को लेकर कंफ्यूजन हो सकते हैं। चलिए इसे एक एग्जांपल के जरिए समझते हैं। 80 प्रतिशत ऑफ द टाइम मतलब सपोज कीजिए कोई अर्थ लाइक प्लैनेट जो कि 12 महीने में अपने स्टार को एक चक्कर लगाते हैं, अगर हम इसके 80 प्रतिशत ऑफ द टाइम निकाले लगभग 9.6 महीना होगा, यानी ये 9.6 महीना लाइफ को सपोर्ट करने के लिए जो कंडीशन होनी चाहिए वो प्लैनेट में मौजूद होते हैं, जैसे टेम्परेचर का सही रेंज में होना। और बाकी ढाई महीना या तो एक्सोप्लैनेट अपनी ऑर्बिट से थोड़ा शिफ्ट हो जाता है या फिर दूसरे फैक्टर के चलते इसके टेम्परेचर में वेरिएशन देखने को मिलता है, जो कि लाइफ को इमर्ज होने के लिए सही नहीं होती है। इस स्टडी के ऑथर मारिया मैकडोनाल्ड के अनुसार binary star system में जो प्लानिट के पास एटमॉस्फेयर और ओशियन होते हैं, उसमें हैबिटेबल कंडीशन होने की पॉसिबिलिटी उतनी ही बढ़ जाती है, क्योंकि एयर और वाटर प्लानिट के ऑर्बिट और दूसरे फैक्टर्स के वजह से टेम्परेचर में जो वेरिएशन आते हैं उसे स्मूथ और लाइफ को सपोर्ट कर सके ऐसा स्टेबल टेम्परेचर को मेंटेन करने में मदद करता है। हालांकि अभी का जो सिमुलेशन किया गया था इसमें एटमॉस्फेयर और ओशियन को इंक्लूड नहीं किया गया था। उनके अनुमान है कि अगर ये दोनों फैक्टर्स को इंक्लूड किया जाए तो हैबिटेबल planets के नंबर बढ़ सकते हैं और नियर फ्यूचर में साइंटिस्ट ये दो फैक्टर्स और पहले सिमुलेशन में जो वन बिलियन टाइम फ्रेम का निर्माण किया गया उसे बढ़ाना, क्योंकि किसी भी स्टार के एज के साथ उसकी ब्राइटनेस और हॉटनेस बढ़ जाती है, जिसके चलते उस स्टार के हैबिटेबल जोन में इम्पैक्ट पड़ता है, इसलिए इसे भी इंक्लूड करने को सोच रहे हैं। जैसन राइट जो कि एक एस्ट्रोफिजिसिस्ट है, जिनका मानना है कि हैबिटेबल प्लैनेट की खोज करना एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जब फर्स्ट स्टार वार्स मूवी आई थी तब हमारे सोलर सिस्टम के बाहर भी कोई प्लैनेट हो सकते हैं ये हमें नहीं पता था, लेकिन अब हमें पता है कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर binary star system के ऑर्बिट करता हुआ बहुत सारे planets है। राइट का कहना है कि ये जो binary star system का सिमुलेशन है ये हमें फ्यूचर एक्सपेरिमेंट में बहुत ही ज़्यादा मदद कर सकता है। इस तरह का कंप्यूटर सिमुलेशन के जरिए हम भविष्य में ऐसा प्लैनेट की खोज कर सकते हैं जहाँ पे लाइफ मौजूद हो। So thank you for watching this video.